नमस्कार, आप देख रहे हैं deswa न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ दक्षा प्रिया। विशेष पुलिस की टीम ने अंतर्राष्ट्रीय जाली नोट तस्कर सुधीर कुशवाहा को इंडो नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार कर लिया है। उस पर दो लाख रुपए का इनाम था। एनआईए, डीआरआई व भारतीय खुफिया agency research and analysis wing समेत कई एजेंसियों को उसकी तलाश थी। वह कई वर्षों से फरार चल रहा था। उसके पास से कुछ जाली नोट मिले हैं। Muzaffarpur एसएसपी जयंत कांत ने सुधीर कुशवाहा की गिरफ्तारी की पुष्टि की है। उन्होंने कहा कि सुधीर की गिरफ्तारी गुरुवार को हुई है। उसे पूछताछ के आधार पर अभी कई जगहों पर ऑपरेशन जारी है।
पिछले लगभग कई वर्षों से NIA के केस में और मोतिहारी पुलिस के केस में फरार व्यक्ति सुधीर कुशवाहा, जिसकी अरेस्टिंग muzaffarpur से मोतिहारी और muzaffarpur पुलिस की ज्वाइंट टीम के द्वारा की गई है। इस मामले में पुलिस को इन्फॉर्मेशन मिली थी कि ये व्यक्ति मोतिहारी नेपाल बॉर्डर से क्रॉस करके muzaffarpur की ओर आ रहा है। इस मामले में बनाई गई स्पेशल टीम ने, जिसमें एसएचओ टाउन और थे मुख्य रूप से भूमिका निभा रहे थे, उनके द्वारा इसको muzaffarpur में अरेस्ट किया गया है।
इसका आपराधिक इतिहास है।
आ, इसमें जो अभी तक हम लोगों ने पूछताछ की है, इसमें अभी तक इसके ऊपर मोतिहारी में नकली नोटों के केसेस हैं और इसके ऊपर NIA के द्वारा रिवार्ड भी घोषित किया गया था और जिसको पुलिस के द्वारा अरेस्ट किया गया है। Thank you.
अंतर्राष्ट्रीय तार भी कुछ जुड़ा हुआ।
आ, जो इससे पूछताछ की गई है उसमें ये बताता है कि इसके द्वारा नेपाल में आ, में बिजनेस किया जाता था, जो कि कोल का से संबंधित बिजनेस था। इसके अलावा अभी हाल में ये लगातार जो muzaffarpur में नकली नोट बरामद हो रहे थे उसमें तीन, तीन से चार केसेस हुए। इस मामले में भी इससे पूछताछ की।
तो सुना आपने क्या कुछ कहा muzaffarpur के एसएसपी जयंत कांत ने। नकली नोट माफिया सुधीर कुशवाहा की गिरफ्तारी के बाद सीमावर्ती क्षेत्र में हलचल है। देश विरोधी संगठनों से भी उसके तार जुड़े हैं। सुरक्षा एजेंसियों का मानना है कि वह आतंकियों के एजेंट के रूप में काम कर रहा था। पुलिस उसके सभी संपर्क सूत्रों को तलाशने व खंगालने में जुटी है। यह नाम बदल कर रह रहा था। उस पर आरोप है कि नोटबंदी के बाद वह पाकिस्तान में छपे नकली नोट को व्यापक पैमाने पर भारत में फैला रहा था। deswa न्यूज़ में फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए हमारे साथ देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए। धन्यवाद।
deswa न्यूज़ पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।